हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप? आपके अपने यूट्यूब चैनल पे मैं रवि कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस नए वीडियो में जो कि आधुनिक भारत के इतिहास में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ब्रिटिश गवर्नर के बारे में, गवर्नर जनरल के बारे में, वायसराय के बारे में। सबसे पहले गवर्नर आते हैं, उसके बाद गवर्नर जनरल बनते हैं, उसके बाद वायसराय बनते हैं। लेकिन आज स्पेशली हम लोग बंगाल के गवर्नर के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बंगाल के गवर्नर, बंगाल के गवर्नर जनरल, बंगाल के फिर आते हैं भारत के गवर्नर जनरल, फिर भारत के वायसराय। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप अगर साथ देंगे तो यह धीरे-धीरे कवर हो जाएगा, अगर आप साथ नहीं देंगे तो कवर नहीं होगा। तो अगर यह बंगाल के गवर्नर, बंगाल के गवर्नर जनरल, बंगाल के वायसराय, सॉरी, भारत के गवर्नर जनरल, भारत के वायसराय, अगर यह तीनों को कवर कर लिया जाए तो आपके आधुनिक इतिहास से क्वेश्चन आपका छूटने की संभावना घट जाती है और आपका सिलेक्शन में बेसी क्वेश्चन आती है। अगर आप सही कर लेते हैं, अगर आप पढ़े रहेंगे तो ऑटोमेटिक है कि सही कर पाएंगे। जो स्टूडेंट नहीं पढ़े रहेंगे तो वो भली भांति जान रहे हैं क्या होने वाला है। तो दोस्तों, बेसी टाइम वेस्ट न कर कर हम स्टार्ट करते हैं बंगाल के गवर्नर के बारे में। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम लोग कवर करेंगे बंगाल के गवर्नर जनरल के बारे में। ठीक है दोस्तों, इससे पहले अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और घंटी पर प्रेस कर ले, और घंटी पर प्रेस करने से ये होगा मेरा वीडियो आपके मोबाइल स्क्रीन तक सबसे पहले जाएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जो कि बंगाल में गवर्नर के रूप में आते हैं, ठीक है, लॉर्ड क्लाइव, जो कि प्लासी के विजय के बाद, प्लासी के विजय के बाद बंगाल के प्रथम गवर्नर बनते हैं लॉर्ड क्लाइव। ठीक है, प्लासी का युद्ध जो कि सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ था। सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल में गवर्नर के रूप में आते हैं लॉर्ड क्लाइव, जो कि सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ ईस्वी तक रहते हैं। लेकिन यह बंगाल में दो बार गवर्नर के रूप में आते हैं, इसी वीडियो में हम आगे पढ़ेंगे, जो कि सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ में एक बार और आते हैं। कुल इन्होंने दो बार गवर्नर के रूप में आते हैं, जो कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इलाहाबाद की संधि में लॉर्ड क्लाइव, जो कि शाह आलम द्वितीय को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी वसूलने के लिए दे दिया। कौन दे दिया? लॉर्ड क्लाइव। किसको दे दिया? शाह आलम द्वितीय को।
कहाँ दे दिया, कौन कौन राज्य, जो कि बंगाल, बिहार और उड़ीसा। ठीक है दोस्तों, यह दे दिया गया लॉर्ड क्लाइव द्वारा, जो कि यह तीनों एक ही क्षेत्र में आते थे उस समय। नेक्स्ट है, इसमें हम लोग जो कि इम्पोर्टेंट है दोस्तों वही मैं इनमें इंक्लूड किया हूँ, और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, जो एग्जाम में आने वाले हैं, विशेषकर वही इंक्लूड किया गया है। ठीक है दोस्तों, आप पढ़ रहे हैं तो आप अंदाज भी कर रहे होंगे और एग्जाम में पूछे गए हैं तो आप भली भांति इससे आप परिचित भी होंगे। चलिए दोस्तों, लॉर्ड क्लाइव के समय में और बंगाल में द्वैत शासन लागू हुआ था। द्वैत शासन यहाँ पे मैं बता दूँ, द्वैत शासन कहने का अर्थ है कि अगर भारत देश में आप रह रहे हैं तो उधर केंद्र में आप देखेंगे कि प्रधानमंत्री का शासन है और इधर राज्य में देखेंगे तो मुख्यमंत्री का शासन है। जो अगर केंद्र सरकार, जो भी प्रधानमंत्री कोई निर्णय लेता है, कोई भी कुछ भी वो कहते हैं तो वो राज्य को भी मानना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो हो गया द्वैत शासन। आप ऐसे जानेंगे, आपके घर में अगर मम्मी पापा दो दोनों कोई काम कर रहे हैं, अगर, आ, अगर आप वो दोनों आ, कोई काम करते हैं, मम्मी जो कि पापा से निर्णय लेते हैं, पापा मम्मी को से निर्णय लेते हैं, अगर वो दोनों का आप बात मानते हैं, न कि एक आदमी का, तो दोनों का आप, आप बात मानते हैं, पापा और मम्मी का, तो हो गया द्वैत शासन। ठीक है, तो भारत देश के अंदर द्वैत शासन है। ठीक है दोस्तों, तो बंगाल, बंगाल में भी उस समय द्वैत शासन होता था, जो कि 1765 से 1772 ईस्वी में द्वैत शासन चला था, जो कि वारेन हेस्टिंग्स द्वैत शासन को समाप्त करते हैं। ठीक है दोस्तों, और लॉर्ड क्लाइव के समय में श्वेत विद्रोह हुआ था। लॉर्ड क्लाइव के समय में क्या हुआ था? श्वेत विद्रोह, जो कि 1766 ईस्वी में श्वेत विद्रोह हुआ था। क्यों हुआ था श्वेत विद्रोह? जो कि मुंगेर और इलाहाबाद के अंग्रेज अधिकारी ने इस अवज्ञा का उल्लंघन यानी विरोध किया था। ठीक है, इस अवज्ञा का इन्होंने विरोध किया था। ठीक है दोस्तों, चलिए द्वैत द्वैत शासन आप समझ गए होंगे। द्वैत शासन श्वेत विद्रोह जो कि 1766 ईस्वी में हुआ था। चलिए कुछ टिप्पणियां हैं जो कि बर्क ने क्लाइव को क्या कहा। बर्क ने क्लाइव को कहा बड़ी बड़ी नींवें रखने वाला व्यक्ति है ये। बर्क ने क्या कहा? क्लाइव को बड़ी बड़ी नींवें रखने वाला व्यक्ति है ये। पार्स, पार्सिवल स्पीयर जो कि भविष्य का अग्रदूत है लॉर्ड क्लाइव, भविष्य का क्या है? अग्रदूत है लॉर्ड क्लाइव। और अचानक से आत्महत्या कर लेता है इंग्लैंड में जाकर लॉर्ड क्लाइव। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट, बंगाल में governor के रूप में आते हैं हालबेल, जो कि 1760 ईस्वी में हालबेल आते हैं। इनके समय में ब्लैक होल घटना हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो इसमें ज़्यादा नहीं पढ़ना है, जो इम्पोर्टेंट है वही पढ़ना है हम लोगों को, जो कि हालबेल के समय में ब्लैक होल घटना हुआ था। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं लॉर्ड वेंसिस्टार, जो कि लॉर्ड वेंसिस्टार के क्या इनके समय में घटना घटित हुआ था। तो इनके समय में बक्सर का युद्ध हुआ था, जो कि 1764 में बक्सर का युद्ध हुआ था। ठीक है दोस्तों, 1764 में बक्सर का युद्ध हुआ था। और प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ था। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था। और जो कि बक्सर का युद्ध लॉर्ड वेंसिस्टार्ट के समय में हुआ था। उस समय के governor कौन थे? लॉर्ड वेंसिस्टार्ट, लॉर्ड वेंसिस्टार्ट। ठीक है दोस्तों, चलिए बेसी नहीं पढ़ना है इसमें हम लोगों को। फिर से आ जाते हैं लॉर्ड क्लाइव, जो कि 1765 से 1767 तक लॉर्ड क्लाइव आते हैं, जो कि पुनः दो वर्ष के लिए लॉर्ड क्लाइव आते हैं। बेसी इन्होंने काम नहीं किया। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट, बंगाल के governor के रूप में आते हैं वेरेलस्ट, जो कि सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी तक वेरेलस्ट का समय रहता है। और इनके समय में क्या घटना इंपॉर्टेंट हो जाता है, हमको क्या याद रखना है। तो वेरेलस्ट के समय में प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, जो कि हैदर अली वर्सेस अंग्रेज के बीच हुआ था, जो कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध मद्रास की संधि से समाप्त होता है। ठीक है दोस्तों, तो मैसूर युद्ध हैदर अली और अंग्रेज के बीच हुआ था। ठीक है, और द्वैत शासन का जनक के बात करें तो द्वैत शासन का जनक लियोनिक कार्टियर को कहा जाता है। द्वैत शासक का जनक किसको कहा जाता है? लियोनिक कार्टियर को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, वेरेलस्ट के बाद आते हैं कार्टियर। कार्टियर जो कि सत्रह सौ उनहत्तर से बहत्तर ईस्वी तक बंगाल के governor के रूप में रहते हैं, जो कि आधुनिक भारत का अगर बात करें तो यह प्रथम आकार अकाल जो कि कार्टियर के समय में हुआ था सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में। प्रथम अकाल आधुनिक भारत में प्रथम अकाल कार्टियर के समय में हुआ था। कार्टियर क्या है? बंगाल के governor है, जो कि सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर तक ये काले, कार्यकाल करते हैं। और इनकी इन्हीं के कार्यकाल में सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में प्रथम अकाल देखने को मिलता है आधुनिक भारत में। चलिए इतना ही हम लोगों को याद रखना है दोस्तों। पढ़ने के लिए दोस्तों तो बहुत सारा है, अगर उतना पढ़ेंगे तो आपको आ, याद जितना आपसे याद होगा उतना ही पढ़े, जितना आपको याद अगर नहीं हो पाता है, आप एग्ज़ाम हॉल तक जाने के वक्त भूल जाते हैं तो उससे पढ़ने से क्या फ़ायदा। जितना याद होगा उतना आप सही कर पाएंगे तो आप ज़रूर सफल होंगे। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट भारत के सॉरी बंगाल में governor के रूप में आते हैं वारेन हेस्टिंग्स, जो कि 1772 से 85 ईस्वी तक वारेन हेस्टिंग्स आते हैं, जो कि बंगाल के अंतिम governor वारेन हेस्टिंग्स हैं, बंगाल के अंतिम governor. और बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल भी वारेन हेस्टिंग्स ही बनते हैं। ठीक है दोस्तों, द्वैत शासन समाप्त करते हैं वारेन हेस्टिंग्स, जो कि रेगुलेटिंग एक्ट इनके समय में हुआ था 1773 ईस्वी में। इसी रेगुलेटिंग एक्ट के तहत से जो कि कम, जो भी उस समय की कंपनी होती थी उसमें रेगुलेट हुई, और इसी रेगुलेटिंग एक्ट के तहत से बंगाल में प्रथम गवर्नर जनरल आने लगा। ठीक है, governor के पद हट गया और गवर्नर जनरल आ गया। तो इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे बंगाल में गवर्नर जनरल के बारे में। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो समझ में आया होगा, और दोस्त अगर यह वीडियो समझ में आया हो होगा तो सब्सक्राइब कर ले, लाइक भी कर दे और शेयर भी कर दे। शेयर करेंगे तो आपके रिश्तेदार नातेदार जो भी गांव दूर दराज के में स्टूडेंट बैठे हैं, ताकि इस वीडियो, अ, वहाँ तक जाए और उन वो भी लाभ ले पाए और आपकी तरह वो भी सक्सेस हो पा हो जाए। चलिए दोस्तों, अ, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।